Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ मैंगो कलाकंद की रेसिपी। मैंगो केसर है ये और ये घर का शुद्ध बना हुआ मिठाई है जो आप इस फेस्टिवल में आप बना सकते हैं। बच्चे बड़े सभी को पसंद आता है और पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, भूलिएगा नहीं इस चीज़ को। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध लिया है जिसको हम बॉईल कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा हमें बॉईल नहीं करना है, बस इतना करना है कि अच्छा गर्म हो जाए, वो उबलता हुआ नहीं चाहिए हमें। उसके बाद मैं इसमें दो चम्मच Milk powder घोल के डाल दे रही हूँ। Milk powder डालने से होता है ना कि आपका जो छेना है ना, वो जो चिमड़ापन होता है ना, उसके चांसेस कम हो जाते हैं बनने के। तो यहाँ पे आप थोड़ा थोड़ा करके नींबू का रस मैं डाल रही हूँ, जिसमें पानी मैंने मिलाया है इक्वल क्वांटिटी में। आप चाहिए तो इसमें सिट्रिक एसिड या फिर विनेगर भी मिला सकते हैं, बट सबसे अच्छा होता है दही का पानी, जितना मैंने अभी तक ट्राई किया है। दही का पानी आप निकाल के उसमें डाल सकते हैं, मेरे पास अभी नहीं था तो मैंने ये यूज़ किया है। देख रहे हैं कितना अच्छा फट गया है और बिल्कुल भी चिमड़ा नहीं रहेगा, भुरभुरा रहेगा। अब इसको धो लेंगे क्योंकि इसकी इसकी खटास ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। और दही के पानी में ना वो दिक्कत नहीं होती, आप एक पानी से धो लीजिए उसमें खटास नहीं आती। लेकिन नींबू है या फिर आप विनेगर डालिएगा ना तो उसमें एक अलग सा टेस्ट आता है, तो उसको अच्छे से साफ़ करना ज़रूरी है। आप चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि खट्टा है कि नहीं पनीर हमारा। और उसके बाद इस पानी को आप किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं, चावल दाल कुछ भी बना सकते हैं उसका। उसके बाद मैंने एक कढ़ाई ले लिया है, नॉन स्टिक ही है ये। आ, उसके बाद इसमें मैंने आधा लीटर दूध डाल दिया है और यहाँ पे मिठास के लिए मैं कंडेंस मिल्क यूज़ कर रही हूँ, सौ ग्राम से डेढ़ सौ ग्राम के आसपास। आप इसमें गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहिए तो इसमें चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, मिश्री भी यूज़ कर सकते हैं। मीठा मैं कम ही बना रही हूँ तो सौ से डेढ़ सौ ग्राम काफ़ी हो जाएगा, इसलिए मैंने वैसे ही डाल दिया है। इसको अच्छे से हम पकाएंगे जब तक दूध हमारा एकदम आधा ना हो जाए, गाढ़ा ना हो जाए। उसके बाद मैं इसमें आधा कप डाल रही हूँ मैंगो पल्प, जिसको घर का फ्रेश मैंगो है उसी को पीस के ले लिया है। आपके पास जो भी मैंगो है उसे ले लें, उसको मिला लें। उसके बाद हम इसमें प्योर केसर डाल देंगे। ये केसर ना धीरे धीरे अपना कलर छोड़ेगा और इसका कलर बहुत डार्क हो जाएगा, येलो हो जाएगा। आ, मैंगो से भी हो जाता है, कई बार मैंगो उतने अच्छे कलर वाले नहीं होते ना, तो केसर डालिए प्योर वाले तो अच्छे कलर हो जाएंगे। धीरे धीरे आपको पता चलेगा, बट अच्छे हो जाएंगे। उसके बाद हमने पनीर जो फाड़ के रखा था ना छेना, उसको इसमें डाल देंगे। तो इसको मैंने वैसे ही डाल दिया है। धीरे धीरे जैसे जैसे हम इसको मिक्स करते जाएंगे वैसे वैसे इसको बीच बीच में हम मिलाते जाएंगे, जिससे मोटे मोटे जो टुकड़े रहेंगे ना वो इसमें घुलते जाएं। अच्छे से आप देख रहे हैं बिल्कुल एकदम डो के जैसा हो गया है, छोड़ दिया था उतना आपको इसको पकाना है। पाँच मिनट सात मिनट लगता है, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा क्योंकि दूध हमारा पहले ही गाढ़ा हो चुका था। उसके बाद एक तेल लगा हुआ किसी भी प्लेट में या किसी भी मोल्ड में फैला लें। ऊपर से आप पिस्ता या जो भी चीज़ों की आप गार्निशिंग करना चाहते हैं ऊपर से डाल दीजिए, हल्का सा दबा दीजिए जिससे कि ये उसमें बैठ जाए। और उसके बाद ठंडा कर लीजिए अच्छे से। जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद आप इसको बर्फ़ी के शेप में कट कर लीजिए।
और ये आपका बहुत ही टेस्टी घर का प्योर मिठाई बन के रेडी हो गई है और ट्रस्ट मानिए बहुत अच्छा लगता है। अगर आप मैंगो फ्लेवर नहीं बनाना चाहते, आप सिंपल वाइट भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इलायची पाउडर डाल दीजिएगा। इसे बनाइए, अभी रक्षाबंधन भी आ रहा है, आगे बहुत सारा फेस्टिवल आ रहा है, तो बनाइए, खाइए, बच्चों को भी खिलाइए। उम्मीद है।